नमस्कार दोस्तों, welcome, स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर से RAS junction पर। मैं हूं Ghanshyam Sharma और दिनांक 4 February 2021 का अंक लेकर हाजिर हूं daily current affairs of Rajasthan के लिए। तो दोस्तों, सब इंस्पेक्टर एग्जाम 2021 की वैकेंसी आ चुकी है, कुल आठ सौ उनहत्तर पोस्ट इसमें है और इसके लिए जो नोटिफिकेशन है वो भी मैंने आपको कल वीडियो दे दिया है। तो आपको सभी को पता है कि बहुत इंपॉर्टेंट क्रूशियल एग्ज़ाम है, क्योंकि RAS की तैयारी करने वाले लगभग अधिकतर छात्र इस एग्ज़ाम की भी तैयारी करते हैं। तो दोस्तों, इसके लिए कोर्सेज भी हम जल्दी शुरू कर देंगे, बिल्कुल किफ़ायती और सबसे बेहतरीन कोर्सेज आपके लिए यहाँ पर आने वाले हैं। तो RAS junction एप्लीकेशन आज ही डाउनलोड कर लें, क्योंकि वहाँ पर मैंने आपके लिए एक फ्री कोर्स भी बनाया है SI के जितने भी नोटिफिकेशन हैं उनसे रिलेटेड। तो एक ही जगह पर आपको प्रीवियस ईयर के पेपर्स, कट ऑफ मार्क्स से रिलेटेड, सिलेबस एनालिसिस और जितनी भी तमाम चीज़ें हैं वो उस एक कोर्स में मिलेगी। तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से आप डाउनलोड करें आपकी RAS junction एप्लीकेशन और अपने आप को तैयार कर लें, क्योंकि अब हमारे पास तैयारी ही तैयारी का समय है। बहुत दिनों से हम सभी सोच रहे थे कि वैकेंसी आनी चाहिए। जब तक RAS की वैकेंसी नहीं आती है तब तक हमें SI पर फोकस करना है, क्योंकि SI और RAS का सिलेबस बिल्कुल सेम टू सेम है, कोई अंतर नहीं है। तो आप जुटे रहिए मेरे साथ और रेगुलरली ये वीडियोस ज़रूर देखिए, क्योंकि करंट अफेयर्स एक बहुत बड़ा रोल अदा करता है आपके SI जैसे एग्ज़ाम को क्लियर करने के लिए। यहाँ पर बात क्लियर करने के लिए नहीं है, यहाँ पर बात है टॉप करने की, क्योंकि जब तक आप अच्छा स्कोर इस एग्ज़ाम में नहीं कर पाते तब तक फाइनल लिस्ट में आपका नाम नहीं मिलता है। तो उसी चीज़ को देखते हुए आपको तैयारी करनी पड़ेगी। चलिए तो शुरुआत कर लेते हैं आज की। अठारहवां प्रश्न हमारा इस महीने का, निम्नलिखित में से किस राज्य को कोविड नाइन्टीन महामारी के दौरान जो कार्य किए उसमें स्काउट एवं गाइड में पहला स्थान मिला है? स्काउट एवं गाइड पर भी मैं आगे चर्चा कर लूँगा। तो दोस्तों, राजस्थान जो है उसने बेहतरीन प्रदर्शन किया और कोविड नाइन्टीन के दौरान लोगों को मदद पहुंचाने में स्काउट एंड गाइड का जो हमारा सेक्शन है या जो छात्र और विद्यार्थी हमारे जुड़े हुए हैं स्काउट एंड गाइड से, उन्होंने इसमें बेहतरीन प्रदर्शन यहाँ पर किया है। तो दो चीज़ें हैं, एक तो स्काउट एंड गाइड और एक होती है एनएसएस, ठीक है, नेशनल सर्विस स्कीम, और एक स्काउट एंड गाइड स्कीम होती है। दोनों को ही जो है बेहतरीन माना जाता है। जो सर्विसेज खासकर यंग जनरेशन में शुरुआती दौर में, जो विद्यालय के दौर होते हैं उन दौर में लोगों की सेवा करने और मिलकर एकजुट होकर देश के लिए काम करने की भावना पैदा करने का काम दोनों में ही होता है। चलिए, तो भारत स्काउट गाइड में जो नई दिल्ली मुख्यालय है उसने इन पुरस्कारों की घोषणा की और राजस्थान को यहाँ पर प्रथम पुरस्कार के रूप में पचास हज़ार रुपये की नगद राशि मिलेगी। गत मार्च माह से अर्थात मार्च 2020 से प्रदेश के बीस हज़ार से ज़्यादा स्काउट गाइड्स जो हैं उन्होंने कोरोना योद्धा के रूप में काम किया। उन लोगों ने जो है दोस्तों सात लाख से ज़्यादा मास्क बांटे, ग्यारह लाख से लोगों अधिक लोगों को भोजन और खाद्य सामग्री जो है बांटी अपनी जान जोखिम में डालते हुए। स्थानीय प्रशासन के साथ सत्रह लाख से ज़्यादा स्थानों का सैनिटाइजेशन किया गया।
सोशल डिस्टेंसिंग, हाथ धोने, मास्क पहनने और लोगों को जन जागरूक करने के लिए तीस हज़ार से भी ज़्यादा रैलियाँ निकाली गई। स्काउट गाइड ने अट्ठावन लाख से ज़्यादा राशि एकत्रित की और मुख्यमंत्री और प्रधानमंत्री राहत कोष में जमा करवाया। इसके अलावा न केवल मनुष्यों का बल्कि पशु पक्षियों का भी ध्यान रखते हुए आहार और पानी की व्यवस्था इन्होंने की। और इन्हीं सब चीज़ों को देखते हुए राजस्थान की स्काउट गाइड संस्था को जो है पूरे देश भर में प्रथम स्थान यहाँ पर दिया गया है। दोस्तों, भारत स्काउट एंड गाइड्स भारत का राष्ट्रीय स्काउटिंग एंड गाइड एसोसिएशन है। 1909 में पहली बार स्काउटिंग को आधारित तौर पर भारत में शुरू किया गया ब्रिटिश भारत के अंतर्गत। और बेंगलुरु का जो बिशप कॉटन बॉयज़ स्कूल है वहाँ पर पहली बार स्काउट एंड गाइड की जो शाखा है उसकी स्थापना की गई। 1913 में फिर भारतीयों के लिए भी स्काउटिंग की शुरुआत हुई जब जस्टिस विवियन बोस, मदन मोहन, हृदयनाथ कंजरू, गिरिजा शंकर वाजपेयी, एनी बेसेंट और जॉर्ज अरुंडेल जैसे लोगों ने मिलकर के स्काउट एंड गाइड को शुरू किया। आज़ादी के बाद में प्रधानमंत्री श्री जवाहरलाल नेहरू के नेतृत्व में नवंबर 1950 में भारत स्काउट एंड गाइड की स्थापना, इनकी महिला और पुरुष जो ब्रांचेस थी उन दोनों को मर्ज करके और किया गया, जिसके बाद अनवरत रूप से स्काउट एंड गाइड अपना कार्य देश में कर रहा है। बस यही है अंतर। मेरा प्रयास रहता है आपको हर एक टॉपिक के साथ जुड़ा हुआ जो डिटेल्ड एनालिसिस है वो भी देना, क्योंकि उससे क्या होता है कि आपको फिर अलग से कहीं मैटर देखने की ज़रूरत नहीं पड़ती, क्योंकि डाउट आता है दिमाग में कि स्काउट एंड गाइड क्या है, तो वो जानना भी ज़रूरी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से किस क्रिकेट खिलाड़ी को जनवरी 2020 के लिए प्लेयर ऑफ द मंथ पुरस्कार से नॉमिनेट किया गया है? नॉमिनेशन का मतलब है इनमें से किसी एक को फाइनली जो है घोषित किया जाएगा। तो तीन खिलाड़ी हैं हमारे, ऋषभ पंत, जो रूट और पॉल स्टर्लिंग। देखो Rishabh Pant emerging player of the year भी रहे हैं लास्ट ईयर आईसीसी में, और उन्हें शुरुआत के पहले महीने में, क्योंकि ये पहला पुरस्कार है इस साल जो है आईसीसी ने घोषणा की थी कि वो हर महीने के लिए प्लेयर ऑफ द मंथ का अवार्ड देगी, और पूरा महीना ख़त्म होने के अगले ही दिनों में जो है इन अवार्डों के लिए नॉमिनेशंस होंगे और फिर महीने के दूसरे सोमवार को इनके बारे में घोषणा भी कर दी जाएगी। तो हाल ही में बहुत बेहतरीन प्रदर्शन ऋषभ पंत ने ऑस्ट्रेलिया में किया, विकेट कीपर बल्लेबाज हैं और इसीलिए उनको जो रूट इंग्लैंड के कप्तान हैं और आयरलैंड के पॉल स्टर्लिंग, सभी को मिला करके और इसमें प्लेयर ऑफ द मंथ के लिए नॉमिनेट किया गया है। महिलाओं की बात करें तो पाकिस्तान की डायना बेग, साउथ अफ्रीका की शबनम इस्माइल और मारिजन कैप को इस पुरस्कार के लिए नॉमिनेट किया गया है। इनकी घोषणा होगी आपके हर महीने सोमवार को, दूसरे सोमवार को आईसीसी के डिजिटल चैनल पर। अब याद रखिए, मैं इसलिए इस पर पहली बार बात कर रहा हूँ क्योंकि ये पहला पुरस्कार है। हर बार हम इस पर बात नहीं करेंगे क्योंकि इसकी डिटेल हमको चाहिए। तो पूछा जा सकता है कि प्लेयर ऑफ द मंथ कौन से सोमवार, किस दिन जो है इसकी घोषणा की जाती है, तो इस हिसाब के प्रश्न आपको पूछे जा सकते हैं। चलिए नेक्स्ट प्रश्न क्रिकेट से ही जुड़ा है। Syed Mushtaq Ali T twenty trophy 2021 का परिणाम आ चुका है और तमिलनाडु ने जो है यहाँ पर वडोदरा को हरा करके और इस खिताब को अपने नाम किया है। तो तमिलनाडु विजेता है Syed Mushtaq Ali T twenty trophy का। याद रखिए दोस्तों, इस साल रणजी ट्रॉफी नहीं हो रही है तो हो सकता है इन दूसरी ट्रॉफियों से जो है पुरस्कार के रिगार्डिंग क्वेश्चन पूछे जाएं। तो रणजी पर हमारे यहाँ पर कई बार प्रश्न पूछे गए हैं आरपीएससी में। चलिए, तो दिनेश कार्तिक कप्तान हैं और उनकी अगुवाई में तमिलनाडु की टीम ने दूसरी बार ये टी ट्वेंटी ट्रॉफी जो है जीती है। तो याद रखिए, जो सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी है टी ट्वेंटी ट्रॉफी है, बाकी में तीन तीन दिन के मैचेज होते हैं। अहमदाबाद के मोटेरा स्टेडियम में मैच खेला गया और तमिलनाडु पिछले बार की उपविजेता रही थी और उसने इस बार इसको विजेता के रूप में बदल दिया है। उसने एक भी मैच नहीं हारी और सात बार लक्ष्य का सफलतापूर्वक पीछा किया है। तमिलनाडु की टीम ने अपना पहला खिताब 2007 में दिनेश कार्तिक की अगुवाई में जीता था, ठीक है। और अब 14 साल बाद में वापस से उन्होंने ये खिताब जीता है, दिनेश कार्तिक जो है उन्हीं की अगुवाई में। इस बार का खिताब जीतने के साथ तमिलनाडु ने भी दो बार खिताब जीत लिया है। उससे पहले बड़ौदा, गुजरात और कर्नाटक, ये दो तीनों टीमें जो है दो दो बार खिताब जीत चुकी हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। स्वच्छ भारत मिशन लगातार प्रयास पूरे देश भर को स्वच्छ बनाने का, इसी के अंतर्गत एक कैटेगरी है जिसको बोलते हैं शौच मुक्त प्लस, ओडीएफ प्लस। ये स्टेटस में क्या क्या सम्मिलित है? देखो दोस्तों, ओडीएफ है ओपन डिफेक्शन फ्री, अर्थात खुले में शौच जहां बंद हो गया उसे ओडीएफ का दर्जा दिया जाता है। लेकिन ओडीएफ प्लस उन्हें दिया जाता है जिसने न केवल ओडीएफ स्थिरता रखी है बल्कि इसके साथ साथ ठोस और तरल अपशिष्ट प्रबंधन पर भी ध्यान दिया। तो ये दोनों ही सही हैं। अब प्रश्न आता है कि मैं इस मुद्दे पर क्यों बात कर रहा हूँ। दरअसल कल जो है केंद्र सरकार ने जो गोबरधन योजना है उसको बढ़ावा देने के लिए एक पोर्टल लॉन्च किया है जो सभी स्टेक होल्डर्स, मतलब जो सभी सम्मिलित भागीदार हैं, जितने भी हमारे मंत्रालय हैं जो कि इस गोवर्धन योजना में काम कर रहे हैं, उनको रियल टाइम डेटा देगा उनके वास्तविक कार्यक्रम की, मतलब जो प्रगति उन्होंने अभी तक की है उसको रियल टाइम में यहाँ पर शो करने का काम ये पोर्टल करेगा और इसीलिए मैं इस पर बात कर रहा हूँ। तो 2020 में स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण जो है उसका दूसरा चरण भी शुरू हो चुका है, ठीक है, जो कि चलेगा आपके 2020-21 से लेकर 2024-25 तक। और इसी के अंतर्गत ओडीएफ प्लस स्टेटस हमारे सभी गांवों को मिले, यही प्रयास इसमें किया जाएगा। तो ओडीएफ प्लस में क्या क्या होगा? एक तो ओडीएफ की स्थिरता, मतलब जो ओडीएफ का स्टेटस हमने लिया था ना पहले, हमने जब सारा खुले में शौच से मुक्त कर दिया गाँव को, वो बना रहे। और दूसरा ठोस और तरल अपशिष्ट प्रबंधन पर ध्यान दिया जाए, मतलब न केवल सीवेज का जो प्रबंधन है उस पर ध्यान दिया जाए, बल्कि इसके साथ साथ हमारी जो गायें हैं और जो जानवर हैं उनके गोबर का भी समुचित प्रयोग यहाँ पर हो सके, इसी चीज़ को लेकर के और गोवर्धन योजना शुरू हुई थी 2018 में, ठीक है। इसका उद्देश्य था गाँवों में मवेशियों के अपशिष्ट समेत अन्य जो भी जैव अपशिष्ट है उनका प्रबंधन करना और इससे बायोगैस और ऑर्गेनिक खाद बनाना। इससे क्या होगा, किसानों को एक तो स्थानीय स्तर पर, क्योंकि गैस भी महंगी हो रही है तो बायोगैस का उपयोग काफ़ी सस्ता हो सकता है, लाभदायक हो सकता है। और दूसरा, दूसरी जो चीज़ है वो ये है कि ऑर्गेनिक खाद मिलने से हमारी जो उर्वरकों पर निर्भरता है, रासायनिक उर्वरकों पर, वो कम कम होगी, हमारे भोजन की गुणवत्ता बढ़ेगी और इससे स्थानीय स्तर पर रोजगार भी पैदा होंगे। तो इसी चीज़ को लेकर के एकीकृत गोवर्धन पोर्टल यहाँ पर लॉन्च किया गया है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित में से किस फसल को ओरोबेंच नामक एक परजीवी खरपतवार से बचाने के लिए भरतपुर में हाल ही में राष्ट्रीय स्तरीय कार्यशाला का आयोजन किया गया? तो सरसों के उत्पादन के लिए भरतपुर बहुत महत्वपूर्ण है। सेवर नामक स्थान पर राष्ट्रीय सरसों अनुसंधान केंद्र हमारे यहाँ पर है, जो कि भरतपुर में ही स्थित है। जब आप आगरा जाते हैं, जयपुर टू आगरा, ठीक है, या फिर जयपुर टू मथुरा वृंदावन के रास्ते पर जाते हैं, उस रास्ते पर ही ये सेवर नामक गांव पड़ता है, जहाँ पर ये राष्ट्रीय केंद्र स्थापित है, ठीक है। तो सरसों की फसल में एक ओरोबेंच नामक परजीवी खरपतवार, खरपतवार क्या होती है, किसी भी खेत में जिस फसल को हम बोते हैं उसके अतिरिक्त जो भी अन्य छोटे छोटे पौधे उग जाते हैं उनको हम खरपतवार के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो तकनीकी प्रबंधन विकल्प पर एक कार्यशाला इसमें आयोजित हुई कि कैसे इस परजीवी खरपतवार को नष्ट किया जा सकता है। हरियाणा के गुरुग्राम में स्थित कीटनाशक सूत्रीकरण प्रौद्योगिकी संस्थान IPFT और भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के सरसों अनुसंधान निदेशालय ने मिलकर के भरतपुर जिले के गुरंदा नंदी नामक गांव जो है वहां पर एक पायलट प्रोजेक्ट शुरू किया है, जहां पर इनके द्वारा जो एक तकनीक, जो रसायन खरपतवार नाशी रसायन जो विकसित किए गए हैं उनका प्रयोग करके ये प्रयास किया गया कि क्या इससे इस खर परजीवी खरपतवार को रोका जा सकता है। तो ये फसल को पचास फीसदी हानि पहुंचा देती है और इसको नियंत्रित करने का कोई तरीका भी नहीं है। ऐसी परिस्थिति में इसे निपटान के लिए रसायनों के प्रयोग को जांचने के लिए ये पायलट प्रोजेक्ट शुरू किया गया है। तो ध्यान रखें, ये सरसों के लिए यहाँ पर शुरू किया गया है। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। CSIR जो है लुधियाना, उसके द्वारा हाल ही में एक नया हाइब्रिड मिनी ग्रिड सिस्टम बनाया गया। हाइब्रिड क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि ये जो मिनी ग्रिड सिस्टम है, पहले एक एक वर्ड समझा देता हूँ मैं आपको। पहला वर्ड है ऑफ ग्रिड। ऑफ ग्रिड का मतलब है नॉट कनेक्टेड टू ग्रिड, मतलब आपके जो बिजली की लाइन है ना उससे कनेक्टेड नहीं है। ये आपका एक सिस्टम हमने हाइब्रिड सिस्टम बना दिया पावर जनरेशन का, यहाँ पर बीच में कोई कनेक्शन नहीं है, ठीक है, ये दोनों जुड़े हुए नहीं है। जैसे कि आपने देखा होगा ना, ग्रिड कनेक्टेड होती है चीज़ें। आपने एक सोलर पंप, सोलर जो है आपने एक सोलर पार्क बनाया और उसको जो हमारी ग्रिड सप्लाई है उससे जोड़ दिया तो क्या होगा, वहाँ से एनर्जी को कहीं भी भेजा जा सकता है। ऑफ ग्रिड का मतलब होता है जो कनेक्टेड नहीं है, जो केवल एक स्पेशल स्थान पर ही ऊर्जा की सप्लाई कर सकता है। जैसे कि आपने रूफटॉप सोलर संयंत्र लगा लिया, उसको आपने कहीं भी कनेक्ट नहीं कर रखा तो वो घर में ही आपको सप्लाई देगा। जैसे खेत पर आप ऑफ ग्रिड संयंत्र लगा सकते हो। सोलर बायोडीजल का मतलब है न केवल सोलर से चलेगा बल्कि बायोडीजल से भी चलेगा। मतलब एक ऐसा जनरेशन सिस्टम जो सोलर से भी इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करेगा और जब सोलर अवेलेबल नहीं होगा, मतलब जब बादल नहीं होंगे, बादल होंगे या फिर बारिश का मौसम होगा, ऐसा टाइम पर वो बायोडीजल से भी चल सकता है। तो ये एक हाइब्रिड मिनी ग्रिड सिस्टम है जो 50 किलोवाट तक जो एनर्जी जनरेट कर सकता है। 50 किलोवाट का मतलब होता है 50 यूनिट, मतलब एक किलोवाट जो है 1000 वाट होता है और 1000 वाट को ही हम बोलते हैं एक यूनिट एनर्जी, ठीक है। तो 50 किलोवाट यहाँ पर hybrid mini grid system develop किया गया है। फ़ायदा क्या होगा, अभी तक जो हम सोलर पैनल्स लगाते हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा 10 किलोवाट तक के होते हैं, 10 एच पी जिसे बोलते हो आप। तो 10 एच पी का मतलब होता है 746 वॉट इंटू 10, मतलब 7460 वॉट. तो मैक्सिमम कैपेसिटी पर वो इतना ही काम करता है। लेकिन यहाँ 50 किलोवाट का जो हमने संयंत्र सिस्टम जो विकसित किया है, इससे क्या होगा, हमारे छोटे छोटे उद्योग जो है ना, उनको भी यहाँ पावर सप्लाई मिल पाएगी। तो सी एस I R ने जो है पंजाब में लुधियाना में जो स्थित उनका centre for excellence in farm machinery है, वहाँ पर 24/7 घंटे बिजली देने के लिए आवासीय कॉलोनी को, अब देखो एक पूरी कॉलोनी को बिजली देने का प्रयास किया जा रहा है, क्योंकि हमारी घरेलू खपत जो है 2 से 3 यूनिट होती है। खींच कर हम माने तो 5 यूनिट किसी घर में हो सकती है अगर उसने बड़े उपकरणों का प्रयोग किया है तो। वहाँ पर 50 किलोवाट की क्षमता वाले इस सिस्टम को विकसित किया जाएगा। छोटे पैमाने पर नवीकरणीय ऊर्जा स्रोतों के साथ स्थानीयकृत क्षेत्र विशेष के लिए इस तरह के मिनी ग्रिड बहुत इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, क्योंकि ये स्थानीय समुदाय को बिना दूसरों पर निर्भर हुए ऊर्जा प्रदान कर सकते हैं। इस तरह की प्रणालियों से सुदूर क्षेत्रों में, ढाणियों में, गाँवों में, पहाड़ी क्षेत्रों में आप बिजली आपूर्ति कर सकते हैं। इसके अलावा बायोडीजल हाइब्रिड मिनी ग्रिड प्रणाली का स्मार्ट सिटी परियोजना में भी इस्तेमाल होगा। क्यों? क्योंकि जो हमारे छोटे-छोटे अलग-अलग योजनाएं होंगी, जैसे कि अगर मान लीजिए आपका ट्रांसपोर्ट से लेकर के हर एक चीज़ को कनेक्ट करना है, स्मार्ट सिटी कनेक्टिंग पर डिपेंड करती है। स्मार्ट सिटी में मतलब आपके ट्रांसपोर्ट, आपका सीवरेज ट्रीटमेंट, आपका इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई, हर एक चीज़ एक दूसरे से रिलेटेड होती है, इंटरनेट से कनेक्टेड है और स्मार्ट तरीक़ों से उसका प्रबंधन होता है। तो अगर ऐसे संयंत्र हमारे पास हैं तो 24 घंटे हम बिजली की आपूर्ति बनाए रख सकते हैं और वो भी पर्यावरण को बिना नुकसान पहुँचाए। तो ये बहुत महत्वपूर्ण यहाँ पर हो जाता है। चलिए, तो ये थे दोस्तों आज के करंट अफेयर्स। SI की तैयारी आप सभी कर रहे हैं, मैं जानता हूँ ACF की तैयारी आप कर रहे हैं और इसीलिए मैं क्वालिटी बनाए रखने का प्रयास करता हूँ, लेकिन आपकी तरफ से सहयोग शेयर करें, ठीक है, और लाइक करें वीडियोस को, और इसके साथ साथ आप सब्सक्राइब करें चैनल को, बने रहें रेगुलर हमारे साथ। गुलदस्ता 2020 आपके पास है, तो जो छात्र SI की तैयारी करना चाहते हैं वो ज़रूर इसको लें RAS junction एप्लीकेशन से, क्योंकि वहाँ इसको लेने से ही आप बहुत से कंसेप्ट्स को अपने क्लियर कर पाएंगे। 1500 से ज़्यादा प्रश्न पिछले साल के सभी महत्वपूर्ण हैं, तो आज ही जुड़े और हमारे साथ बने रहें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।